साथियों अभी में बहुत महित्वपूर अती महित्वपूर बात आपसे बताना चाहा रहा हूँ अब सभी लोग प्लीज सारे छोटे भाई भेन बहुत ध्यान पूर्वक सोने अब सभी के आज के बाद के जीवन के लिए बहुत इंपोर्टेंट चीज है अब सभी जानते हो उत्रप्रदेस पुलिस कॉंश्टेमल 6244 भरती का रिये एक्जाम तेन दिन 6 शिफ्ट हो चुकी है और दो दिन बाद साथी आपकी 30-31 के शिफ्ट भी खतम हो जाएंगी तो जिनका 23-24-25 को था वो फ्री हो गए और जो साथी 30-31 का है उसके बाद में फ्री हो जाएंगे आ आप सभी जानते हैं आपने जीतोड मेहनत की है इस बार और आपने रात दिन एक कर दिया यही किया ना रात दिन जैसे कहते हैं ना एक कर दे ना आपने सच में रात दिन एक कर दिया मैं देखा रात को दो बज़े किलास से तो भी आप देख रहे हो दिन में दो बज़े किल सब कुछ आपने दाप पे लगा दिया उसका परिडाम क्या हुआ उसका परिडाम साथी यह हुआ कि या तो आपका पेपर बहुत अच्छा गया है क्योंकि आपने महनत की और वो आपका दिन भी अच्छा था बहुत सारे बच्चों ने बहुत महनत की लेकिन किनी वजह से उन ऊपने risenign पढ़िये आपने बچ्चाजी करिये और आपने बच्चा हिंदी पढ़िये आप ये जानते चारो सब्जेक्ट और चारो सब्जेक्ट में पैं मैं कहता हूँ अच्छा गया अच्छी बात है अगर उतना अच्छा नहीं गया बुरा गया है तब भी मैं गारेंटी कह रहा हूं कि पचास साथ परसेंट तो आपका बहुत अच्छा मतलब आप डेड़ सो कुश्चनों में से सतर पिछटर असी तो जरूर करके आए होगे मतलब जहां बुरी हालात में थे जहां को क कुछ नहीं आता था वह से आप सोचो यहां से आपने चला शुरू किया था यह आधार था आपका जहां पर आप शुन्ने थे और आज साती कम से कम आप इस जीतोर मेहनस से यहां पचास साथ पिरतिसत पर तो पहुँचे मतलब आपकी आधी मंजिलते हो गई आपने अपना आधा रास्ता ते कर लिया अब यहां से आपके पास दो रास्ते हैं या तो साती आप यहीं पर रुख सकते हो या आप यहां से वापस जा सकते हो और एक रास्ता है कि आप यहां से दुबारा चलना सुरू कर सकते हो कि बचा हुआ जो पचास परसेंट है उससे दिल पर चो जान में अभी मन्यू की तरह कि चारों तरफ दुस्वन और चारों तरफ विसम परिस्थिती और फिर भी वो शेर का बच्चा लेके रत का पहिया खड़ा हो गया उसकी तरह भबकते हुए गायल शेर की तरह फेर से उठो कि क्या हुआ अभी मेरा परणाम 50% है इस 50% की तरफ और बढ़ूंगा और चार सब्जेक्ट आपके तयार हैं आपके पास दो रास्ते हैं या आप उदास रोना पढ़ना छोड़ना यह सब कर सकते हूँ लेकिन इससे परणाम क्या मिलेगा परणाम तो वही हुआ ना जो आज है परणाम तो वही हुआ ना जो शुन्ने हैं क्य कुछ परड़ाम मिलेगा जब की असली कौन होगा जब तुम्हें परड़ाम मिलेगा और परड़ाम कम मिलेगा बच्चा जब तुम आज रुकोगे नहीं आज से तुम महिनर शनू कर दोगे आज का नोटिफिकेस आ आना है अब जानते बहु यह चारो सबजेक्ट एं कते भी शोकमत मनाओ शोक मनाते कायर वीर मनाते हैं लक्षे शोर वीर क्या मनाते हैं लक्षे मंजिनों को तो आज अपने आपको ये कसम उठा-लो ये अपने हात में ये पिर्टिग्या उठालो उस एक लवे जैसी कि ना हो गुरू का साथ ना हो दुनिया में कोई लेकिन अगर में विस्व का सर्वस्रेश्ट धनूदर बनूँगा तो बनूँगा उस अभिमन्यू के तरह क्या हुआ कि मैं चक्रव्यू से बाहर ने निकल सकता तोड़ तो सक आज तो चटका सकता हूँ ना सबका तो कहने करत क्याए बच्चा यहां से तुम्हें वापस नहीं होना तुम उस किसम को याद करो जो माप आपको दी है 50-30 पहुंच चुके जीरो पे नहीं हो तुम अब से पहले जीरो पे थे आज तुम पचास साथ तुम में से कोई 70-80 पे होगा बस तुम्हें थोड़ी सी मंजिल अगर तुम्हें यहां से लोटे तो तुम्हें कायर कायर और तुम्हें यहां से कोई नहीं पूछेगा अगर तुम यहां से चले तो लोग तालिया बजाएंगे तुम्हारी लाइबरीरी तुम्हारे गाओं में किस बच्चे का पेपर बुरा हुआ सब ने इसको ताने दिये इसने महिनत की और इसने एक बार फिर से अपने माबाप का नाम रोसन कर दिया सोचो अपने खिलाडी देखे होंगे सोचो अपने देखा होगा किसी खिलाडी का समय नहीं चल रहा लगातार फेल होता जा रहा है विराट कोहली भी रोष शर्मा भी बड़े-बड़े खिलाडी और लोग हर जगे सोशल मीडिया पे गाली दे रहे हैं उन्होंने हमारा बरबाद कर दिया यह सब और वो अंदर से जुनून आता है वो फिर से महनत करता है वो फिर से लड़ता है और वो फिर से खड़ा होता है या वो हार मान जाता है तो मुझे बताईए परड़ाम किस से मिलेगा हार मानने से मिलेगा या लड़ने से मिलेगा एक एक बच्चा कमेंट करक लेकिन वीरता पूर्वक लड़े तब भी दुनिया याद करती है और अगर तुमने मैदान छोड़ दिया तो कोई पूछने वाला नहीं होता हमारे पास सो समस्याएं हमेशा रहेंगी तुम नोकरी पेशा भी लगा लोगे तब दस तरीके की नई समस्या जाएंगी लेकिन य अच्छा गया है 31 तारिक की रात को बता दूँगा कि इतने माक सारे तो रनिंग मारो जिसका नहीं गया आज से ही अच्छा भी गया तो भी आज से ही लग जाओ ऐससे सिज़ी और मैंने क्या कहा बस तुम अपना आत्म विश्वास मथिलने देना तुमने इस बार समय दे द आज आ रहा है अज से साथी ससे जीडी की पढ़ाई शुरू कर दे रहें आप सभी को मैं बता रहो आपका जो अपना एक्जांप यूट्यूब चैनल है जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हो इसी पर साथी आज हम लोग ससे जीडी का जब नोटिफिकेशन आएगा तो स ससे जीडी के नोटिफिकेशन पर पूरी की पूरी वीडियो बनाऊँगा 10-15 मिनिट की एक-एक एलिजिबिटी को चेक करना और एक-एक एलिजिबिटी को चेक करके उसके बाद में तुम और दूसरी बास साथी जो साथी एलिजिबिटी को चेक करने के बाद में बिलकुल उनके एलिजीबल SSGD का एक्साम दे सकते हैं उनके लिए मैं आपको बता रहो आज राज से ही बच्चा जीके की किलास लगा रखी है आज राज से ही आज रात नो बजे से अगर तुम खाली रहे तुम अकेले रहे तुम हिम्मत हारोगे तुमारे पास सो दिमाग में बुरे खयाल आएंगे तुमने आज से ही अगर अपने आपको जोड लिया लक्षे से और ये लिख लिया सर विविल फाइट बैक बस मुझे एक ही शब्द चाहिए कमेंट्स में फाइट बैक फिर से लाएंगे फिर से जीतेंगे और इस बार समय है इस बार और बहतरीन तयारी करे इंटरनेट रिचार्ज कराईए और पैसे देने की बात नहीं कर रहा और आज रात इस क्लास में सबसे पहले सुरुआत करेंगे कुश्यन पूछे कैसे जा रहे हैं और आज मुझे ये गारिंटी है कि तुम इसमें 60% जरूर सही करोगे ये मेरा तुम पे भरोसा है किस क्ला परसेंट से सुरुवात करोगे बाकी 0% से बस तुमें 40% ओला नहीं इसलिए आज रात नो बजे इसलिए मैंने लिंक यहीं पर और एक दिन का रेष्ट नहीं है क्योंकि वीरों की युद्धाओं की जिंदगी में रेष्ट नहीं होते एक लक्षे से दूसरे लक्षे की तर होगे और यहां पर इस वीडियो को लाइक कर दोगे जिससे यह पता चल जाए कि शुभारंब हो चुका है जो जो लाइक करके जाएगा इसका मतलब तुमने अपने जीवन को बदलने का नारियल फोड़ दिया है उत साह से घड़े हूँ क्यों रोते हो उत साह से घड़े लड़ाई तो है आधा तो आई गया ना मंजिल पर वो कहते हैं न कि ठोकरे जहर तो आज नहीं तो कल मंजिल को जीत ही जाऊँगा आज नहीं तो कल इस मंजिल को जीत ही जाऊँगा ये ठोकरे जहर तो नहीं जो खाके मर जाऊँगा जिन्दा हूँ तो दिखाओ जिन्दा हो और एक अभ्यरती एक छात्र के जीवर में जिन्दा है जब तो उसकी कलम चल रही है बोलो लेखनी चलेगी ये कलम चलेगी लेख़ो कलम फिर से चलेगी सभी से ओपलेंट कमेर्च चाहूंगा कि एक बार फिर से उठके हैं ये कलम फिर से चलेगी तीन वक्त की ना सही एक वक्त की रोटी खालेंगे चार महीने और लेकिन इस बार इस पचास परसेंट को सो परसेंट पर लाके रख देंगे कते भी हिम्मत मत आरना कोई गलत कदम उठानी की मत सूचना तुम्हारे बड़े भाई अभी जिन्दा है ये लेखिनी जिन्दा है ये हाथ ये अभी फिर से अपनी किस्मत बदलने के लिए तैयार है अपनी किस्मत अपनी हाथों से लिखने के लिए नहीं हा रहेंगे भगवान से भी कहते बनाओ जितनी विसम परिस्तिती बनानी है बनाओ जितने बुरे दिन बनानी है हम लड़ेंगे और लड़ेंगे और जीतेंगे तो तैयारो रात नो बजे एक एक बच्चा ये लेखनी तैयार है चलिए साथियो हिम्मत बतार अभी लक्षे और है अपने पास जिसकी एज नहीं होगी एलिजिबिलिटी नहीं होगी NTPC Group D UPSI हिम्मत नहीं हारने देंगे ठीक है ऐसे हिम्मत नहीं NTPC Group D उसमें इच 33 तक होती है जनरल के लिए SCST OBC तीन साल पांस साल की छूट और UPSI 28 जनरल तीन साल की छूट लेकर आएंगे पांस साल SCST OBC तो कते हिम्मत नहीं लेगें सुरुआता जीडी की है सुरू कर देते और आरपी एफ है NTPC Group D और तुम्हें कुछ मदद चाहिए कमेंट्स कर देना दिल की बात पूर्ती कर देंगे आप सभी के लिए बहुत सारी शुब काम नहीं बस इतना जरूर है कि आप सभी इसको साती नोटिफिकेशन को और पता शुरुआत कैसे करते थे शंक बजाकर वला चीते आ गएं सामने वाले की लंका लग जाती थे ठीक है चलिए ऐसे सुरू करेंगे देखते हैं कैसे मंजिल नहीं मलेगी ऐसे हसी से ऐसे उत्सहा से ठेंक्यू धन्यवाद जय हिंद